All of you know that PGBP head में मेन चार्जिंग सेक्शन होता है सेक्शन नंबर 28। सेक्शन नंबर 28 के अलावा और भी बहुत सारा चार्जिंग सेक्शन अवेलेबल है PGBP हेड में, और वो सब चार्जिंग सेक्शन को बोला जाता है deemed charging section. Section number 28 main charging section और बाकी जो चार्जिंग सेक्शन है उनको बोलते हैं deemed charging section. One of the most important deemed charging section जो PGBP हेड में अवेलेबल है वो है सेक्शन नंबर 41। सेक्शन नंबर 41 डीम्ड चार्जिंग सेक्शन क्यों है, इनके पीछे फिलोसफी क्या है, रीजन क्या है, वो समझना जरूरी है। अगर सेक्शन 41 का फिलोसफी समझ में आ जाएगा तो सेक्शन 41 का कंटेंट भी समझ में आएगा। तो सेक्शन 41 का फिलोसफी समझना सबसे पहले first and foremost important thing है। 41 का फिलोसफी क्या है? 41 का फिलोसफी है अगर एसएससी को कुछ अमाउंट रिसिप्ट हुआ है, नहीं तो कुछ बेनिफिट एक्रू हुआ है, और वो जो अमाउंट रिसिप्ट हुआ है नहीं तो बेनिफिट एक्रू हुआ है, उनमें प्रॉफिट और गेन का कैरेक्टर है ही नहीं, फिर भी वो PGBP हेड में चार्जेबल हो रहा है सेक्शन 41 के थ्रू, इसलिए सेक्शन 41 को बोलते हैं डीम्ड चार्जिंग सेक्शन। चलिए एक बार नोट डाउन कर लेते हैं। Where certain amount or receipt, important word है अमाउंट रिसिप्ट और बेनिफिट एक्रूड, इधर तो अमाउंट रिसिप्ट हुआ है नहीं तो बेनिफिट एक्रू हुआ है एसएससी को, बट ये अमाउंट रिसिप्ट और बेनिफिट एक्रूड इनमें do not have do not have the characteristics of profit and और गेन। तो जो बेनिफिट एक्रू हुआ है नहीं तो जो अमाउंट रिसिप्ट हुआ है उनमें प्रॉफिट और गेन किसी का भी कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट नहीं है। स्टिल इनका मतलब इनकम का ही कैरेक्टरिस्टिक्स मिसिंग है basically. Still section 41 deem those receipts और बेनिफिट chargeable under the head PGBP। तो देखिए क्या बता रहे हैं, रिसिप्ट और बेनिफिट जो एसएससी के पास आया है उनमें प्रॉफिट और गेन का कैरेक्टरिस्टिक्स मिसिंग है, फिर भी वो सेक्शन 41 के थ्रू चार्जेबल हो रहा है PGBP हेड में। PGBP हेड में चार्जेबल होने के लिए जो मेन चार्जिंग सेक्शन है सेक्शन नंबर 28, उनका कंडीशन ये रिसिप्ट और बेनिफिट फुलफिल नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि ये ना तो प्रॉफिट का कैरेक्टरिस्टिक्स पॉजेस कर रहे हैं, ना तो गेन का कैरेक्टरिस्टिक्स पॉजेस कर रहे हैं। तो रिसिप्ट और बेनिफिट ना तो प्रॉफिट का कैरेक्टरिस्टिक्स पॉजेस कर रहे हैं, ना तो गेन का कैरेक्टरिस्टिक्स पॉजेस कर रहे हैं, फिर भी हो PGBP हेड में चार्जेबल हो रहे हैं। तो सेक्शन 28 के थ्रू तो ये चार्जेबल हो नहीं सकते, क्योंकि सेक्शन 28 में मेन कंडीशन ही है कि प्रॉफिट और गेन होना पड़ेगा। तो ये तो ना तो प्रॉफिट है ना तो गेन है, फिर भी ये PGBP हेड में कैसे आएगा? इसलिए सेक्शन 41 का दरवाजा से इनको आना पड़ेगा। तो सेक्शन 41 को जबरदस्ती PGBP हेड में चार्जेबल कर दिया। ये ना तो प्रॉफिट है ना तो गेन है, फिर भी PGBP हेड में चार्जेबल हो रहा है। क्लियर है यहाँ तक? इनमें और एक इंपॉर्टेंट बैकग्राउंड है, वो क्या है? अगर एसएससी का बिजनेस डिसकंटिन्यूड हो गया, मतलब एसएससी बहुत साल पहले वो बिजनेस को क्लोज कर दिया, फिर भी उन बिजनेस से रिलेटेड कुछ अमाउंट रिसिप्ट हुआ है, नहीं तो कुछ बेनिफिट एक्रूड हुआ है पर्टिकुलर एक प्रीवियस ईयर में, तो उन प्रीवियस ईयर में वो सब बेनिफिट और वो सब रिसिप्ट को PGBP हेड में चार्जेबल किया जाएगा। Still assessee is not carrying on any business, assessee वो बिजनेस को कैरी ऑन नहीं कर रहे, एसएससी वो बिजनेस को कैरी ऑन नहीं कर रहे जिस बिजनेस से रिलेटेड अमाउंट रिसिप्ट हुआ है, नहीं तो बेनिफिट एक्रूड हुआ है, फिर भी वो PGBP हेड में ही चार्जेबल हो जाएगा वो सारा रिसिप्ट और बेनिफिट। ये बेसिक बैकग्राउंड है सेक्शन 41 का। अभी स्टार्ट करेंगे सेक्शन 41 सबसेक्शन 1। क्लियर? इनको हटाते हैं। सेक्शन 41 सबसेक्शन 1, सेक्शन 41 सबसेक्शन 1 बता रहे हैं where any, where any deduction is claimed. सबसे इंपॉर्टेंट है कि डिडक्शन क्लेम्ड हो गया और अवेल्ड हो गया। डिडक्शन इज अवेल्ड, डिडक्शन आपने अवेल कर लिया, किसके रेस्पेक्ट में डिडक्शन अवेल किया? In respect of, in respect of any loss, expenditure और ट्रेडिंग लायबिलिटी। तो लॉस के रेस्पेक्ट में, एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में, ट्रेडिंग लायबिलिटी के रेस्पेक्ट में आपने क्या किया? डिडक्शन अवेल कर लिया for any year and subsequently, subsequently during any previous year. उदाहरण में आ रहे हैं, उदाहरण में आने में समझ में आ जाएगा। ड्यूरिंग एनी प्रीवियस ईयर, अच्छा ये जो डिडक्शन अवेल किया, डिडक्शन को अवेल कौन किया है? एसएससी ने अवेल किया था।
by assessee for any year and subsequently during any previous year, assessee or successor in business, assessee खुद नहीं तो सक्सेसर इन बिजनेस जो है वो कौन होता है, आर है। Successor in business receipt any amount in respect of such loss, जो लॉस के रेस्पेक्ट में डिडक्शन क्लेम कर लिया, सच लॉस और एक्सपेंडिचर, तो वो लॉस और एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में जिनके ऊपर डिडक्शन ऑलरेडी क्लेम कर लिया था आपने, रिसिप्ट हुआ है एनी अमाउंट, और नहीं तो और obtain any benefit in respect of such trading liability. By way of remission, by way of remission or cessation of trading liability. Is deemed to be chargeable as income under the head PGBP. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कोई लॉस अराइज किया था, नहीं तो एक्सपेंडिचर इनकर्ड हुआ था, नहीं तो ट्रेडिंग लायबिलिटी अराइज हुआ था, इन सब के रेस्पेक्ट में आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया। उदाहरण दे रहे हैं, आपके गोडाउन में स्टॉक पड़ा हुआ था, कौन सा स्टॉक, चाहे रॉ मटेरियल का स्टॉक, चाहे वर्किंग प्रोग्रेस का स्टॉक, चाहे स्टोर्स, कंज्यूमेबल स्टोर्स, चाहे स्टॉक इन ट्रेड मतलब फिनिश गुड्स, इन्वेंटरी पड़ा हुआ था और वो इन्वेंटरी डिस्ट्रॉय हो गया कोई कारण से, जल गया, एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी, अगर वो डिस्ट्रॉय हो जाता है वो सारा इन्वेंटरी, तो आपको तो लॉस अराइज करेगा। वो लॉस के रेस्पेक्ट में आपने डिडक्शन भी क्लेम कर लोगे, तो लॉस हुआ तो आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया। दूसरा आ रहा है एक्सपेंडिचर, कोई एक पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर इनकर्ड हुआ है तो उनके रेस्पेक्ट में भी अपने PGBP हेड में डिडक्शन क्लेम कर लोगे, क्योंकि PGBP हेड में रेवेन्यू से एक्सपेंसेस को लेस करना होता है, तो एक्सपेंडिचर का इनकर्ड हुआ है तो एक्सपेंडिचर भी लेस होगा।
तो यहाँ पे लॉस के बारे में डिस्कस कर लिया, लॉस के बारे में डिस्कस कर लिया, एक्सपेंडिचर के बारे में डिस्कस कर लिया। ट्रेडिंग लायबिलिटी, अगर आपने रॉ मटेरियल को उधार में खरीदा है, रॉ मटेरियल उधार में खरीदा है तो ये रेवेन्यू नेचर का ट्रांजैक्शन है। रॉ मटेरियल अगर उधार में खरीदा है तो आपको लायबिलिटी इंक्रीज किया है, ये कौन सा लायबिलिटी, ये ट्रेडिंग लायबिलिटी इंक्रीज किया है। अगर आप PGBP का इनकम कंप्यूट करते हो एज पर एक्रूअल बेसिस, तो आपने वो जो ट्रेडिंग लायबिलिटी इंक्रीज हुआ है उनके रेस्पेक्ट में डिडक्शन क्लेम कर लिए। अगर कैश बेसिस पे आप मेंटेन करते हो तो, तो जब पेमेंट करोगे तब आप डिडक्शन क्लेम करोगे, बट अगर एक्रूअल बेसिस पे मेंटेन करते हो तो लायबिलिटी जैसे इंक्रीज हुआ है, आपने उधार में रॉ मटेरियल खरीदा है, रॉ मटेरियल उधार में खरीदने में आउटस्टैंडिंग के आधार पे आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया था, तो चाहे लॉस चाहे एक्सपेंडिचर चाहे लायबिलिटी, इनके रेस्पेक्ट में अगर आपने डिडक्शन ऑलरेडी क्लेम कर लिया और बाद में क्या हो रहा है देखिए, बाद में वही एसएससी को जो एसएससी ने डिडक्शन क्लेम कर लिया था उनको, नहीं तो सक्सेसर एंड बिजनेस को, सक्सेसर एंड बिजनेस क्या होता है बाद में आ रहा है, तो एसएससी को नहीं तो सक्सेसर एंड बिजनेस को क्या हो गया, अमाउंट रिसिप्ट हो गया, किसके रेस्पेक्ट में, वो लॉस के रेस्पेक्ट में, नहीं तो एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में। उदाहरण दे रहे, आपका इन्वेंटरी जल गया था, आपने देखा कि इन्वेंटरी जल गया तो मेरा नुकसान हो गया, तो आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया। बाद में, बाद में कोई एक पर्टिकुलर प्रीवियस ईयर में जाके इंश्योरेंस कंपनी आपको आपका क्लेम को एडमिट कर लेते और आपको पैसा दे देते, तो जो, जो लॉस आपका अराइज हुआ था जिनके रेस्पेक्ट में आपने डिडक्शन ऑलरेडी क्लेम कर लिया उनके अगेंस्ट में आपको पैसा मिल गया, ये पैसा PGBP हेड में चार्जेबल हो जाएगा, ये बता रहा है सेक्शन 41। क्लियर? नाउ अगर तो ये लिखा हुआ है receipt any amount in respect of loss, तो लॉस के अगेंस्ट में जो अमाउंट रिसिप्ट हुआ है, नहीं तो एक्सपेंडिचर, जैसे मान लीजिए उदाहरण दे रहे, एक ट्रेडर है, एक ट्रेडर एक पर्टिकुलर कंपनी का पर्टिकुलर कंपनी का प्रोडक्ट बेचते हैं और कंपनी, कंपनी के, कंपनी का जो प्रोडक्ट वो बेचते हैं उनके रेस्पेक्ट में उन्होंने कुछ एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर किया, कुछ ट्रैवलिंग एक्सपेंडिचर इनकर्ड हुआ है, मतलब कंपनी का प्रोडक्ट बेचने के लिए उन्होंने एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर इनकर्ड किया और कुछ ट्रैवलिंग एक्सपेंडिचर भी इनकर्ड हुआ है। बट उन्होंने क्या किया, ये ट्रैवलिंग एक्सपेंडिचर और एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में PGBP हेड में डिडक्शन क्लेम कर लिया अपना बिजनेस में। तो एक ट्रेडर ने PGBP हेड में, अ, ट्रैवलिंग एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में एंड एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में डिडक्शन क्लेम कर लिया ऑलरेडी। ये तो अलाउड है, ट्रैवलिंग एक्सपेंडिचर भी अलाउड है और, अ, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर भी अलाउड है और उनको डिडक्शन मिल गया। बट बाद में जाके जिन कंपनी का प्रोडक्ट वो बेचते हैं उन कंपनी ने वो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर का और ट्रैवलिंग एक्सपेंडिचर का रीइंबर्समेंट कर दिया, पैसा वापस किया कि तुमने कितना खर्चा किया एडवर्टाइजमेंट में, तुमने कितना खर्चा किया ट्रैवलिंग में, हमारा प्रोडक्ट बेचने के लिए तो किया, चलो ये पैसा रख दो। तो जितना ट्रैवलिंग एक्सपेंडिचर हुआ है, जितना, अ, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर हुआ है, उन सबके रेस्पेक्ट में पैसा मिल गया। तो देखिए जब उन्होंने डिडक्शन क्लेम कर लिया था तो, तो प्रॉफिट कम हो गया था। अभी जब पैसा मिल गया तो प्रॉफिट को इंक्रीज करना चाहिए, तो ये प्रॉफिट इंक्रीज होगा किसके थ्रू, 41 के थ्रू, 41 सबसेक्शन 1 के थ्रू। तो अगर एक्सपेंड लॉस के रेस्पेक्ट में पैसा मिल रहा है, नहीं तो एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में वो लॉस जिनके अगेंस्ट में आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया, अवेल कर लिया, वो एक्सपेंडिचर जिसके अगेंस्ट में आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया, उन लॉस और उन एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में अगर पैसा रिसिप्ट होगा वो पैसा चार्जेबल हो जाएगा under the head PGBP as per section 41 subsection 1। और नहीं तो ट्रेडिंग लायबिलिटी, देखिए यहाँ नेक्स्ट में लिखा है वही बेनिफिट एक्रू हुआ है, Obtain any benefit in respect of such trading liability. कौन सा ट्रेडिंग लायबिलिटी? जिस ट्रेडिंग लायबिलिटी के रेस्पेक्ट में आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया था। उदाहरण, कौन सा उदाहरण हमने लिया था? आपने रॉ मटेरियल खरीदा है उधार में, तो रॉ मटेरियल जैसे उधार में खरीदा है तो आउटस्टैंडिंग के आधार पे आपने क्लेम कर लिया था डिडक्शन। रॉ मटेरियल आपने अगर, आ, रॉ मटेरियल अगर आपने उधार में खरीदा है तो आउटस्टैंडिंग के आधार पे आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया, उदाहरण हमने दिया है। बट बाद में क्या हुआ ना, जिनसे आपने रॉ मटेरियल खरीदा था, मान लीजिए 1 लाख का रॉ मटेरियल खरीदा था, तो 1 लाख का डिडक्शन आपने क्लेम कर लिया। PGBP हेड में रेवेन्यू से एक्सपेंसेस लेस होता है, तो रेवेन्यू से आपने एक्सपेंसेस को लेस कर दिया था। कौन सा एक्सपेंसेस? वो ट्रेडिंग लायबिलिटी जो अराइज किया था 1 लाख का, मतलब 1 लाख तो आपको बाद में देना पड़ेगा, इसलिए आपने 1 लाख का लेस कर दिया कि 1 लाख आपके लिए खर्चा है, बट आउटस्टैंडिंग के आधार पे आपने लेस कर दिया था। बाद में उनके साथ जिनसे आपने सामान खरीदा था, रॉ मटेरियल खरीदा था, उनके साथ आपका फाइनल सेटलमेंट होता है, और फाइनल सेटलमेंट में वो बताता है कि अस्सी हज़ार दे दीजिए, बाकी बीस हज़ार देने का जरूरत नहीं है। फाइनल सेटलमेंट हो जाता है कोई कारण से, और वो 1 लाख नहीं लेते, वो आपसे अस्सी हज़ार लेते हैं, तो बीस हज़ार माफ हो गया आपका। बट आपने तो 1 लाख का डिडक्शन क्लेम कर लिया, तो जिस पर्टिकुलर ईयर में आपने 1 लाख का डिडक्शन क्लेम कर लिया, उस पर्टिकुलर प्रीवियस ईयर में क्या हुआ था, 1 लाख प्रॉफिट कम हो गया था, बट आपको तो बाद में पे करना पड़ा अस्सी हज़ार, बीस हज़ार तो माफ हो गया, तो ये बीस हज़ार का रेमिशन हो गया, सीसेशन हो गया ट्रेडिंग लायबिलिटी का। तो जो बीस हज़ार, अ, का, अ, ट-, सीसेशन हो गया, रेमिशन हो गया ट्रेडिंग लायबिलिटी का, वो आपको इनकम बन जाएगा उस पर्टिकुलर प्रीवियस ईयर में, जिस प्रीवियस ईयर में वो ट्रेडिंग लायबिलिटी का सीसेशन और रेमिशन हुआ है। क्लियर? वो PGBP हेड में चार्जेबल हो जाएगा, बट सेक्शन 28 के थ्रू नहीं, वो चार्जेबल हो जाएगा सेक्शन नंबर 41 सबसेक्शन 1 के थ्रू। वही बात हमने यहाँ पे लिखा है। ये वाला उदाहरण समझ में आएगा? देखिए क्या बता रहा है फिर से, आपने डिडक्शन ऑलरेडी क्लेम कर लिया है, डिडक्शन क्लेम किया किसके रेस्पेक्ट में? लॉस के रेस्पेक्ट में, नहीं तो एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में, नहीं तो ट्रेडिंग लायबिलिटी के रेस्पेक्ट में। बट बाद में क्या हो रहा है, इन लॉस के, लॉस के रेस्पेक्ट में आपको पैसा मिल जाता है, इस एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में आपको पैसा मिल जाता है। तो जिस साल आपने ये लॉस और एक्सपेंडिचर के रेस्पेक्ट में डिडक्शन क्लेम कर लिया, उस साल आपका प्रॉफिट कम हो गया, बट बाद में अगर अमाउंट मिल जाता है तो जितना का अमाउंट मिला उतना का प्रॉफिट तो आपको इंक्रीज करना पड़ेगा। ये प्रॉफिट इंक्रीज होगा 41(1 के थ्रू। और अगर ट्रेडिंग लायबिलिटी इनकर्ड हुआ था और ट्रेडिंग लायबिलिटी के रेस्पेक्ट में आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया आउटस्टैंडिंग के आधार पर, बट बाद में वो ट्रेडिंग लायबिलिटी जितना पर्स-, जितना पोर्शन और, अ, रेमिट हो जाता है, नहीं तो सिस्ट हो जाता है, उतना तो आपको पे नहीं करना पड़ेगा, उतना माफ हो गया, तो उतना तक आपका प्रॉफिट को इंक्रीज करना जरूरी है और वो इंक्रीज हो जाएगा सेक्शन 41 सबसेक्शन 1 के थ्रू। यही वाला बात सेक्शन 41 सबसेक्शन 1 में आ रहा है। यहाँ पे एक कॉमन क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि मान लीजिए जीएसटी एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है जो सामान सप्लाई किया है कस्टमर को और कस्टमर से जीएसटी कलेक्ट किया है। कस्टमर से अगर उन्होंने जीएसटी कलेक्ट किया तो ये क्या है, ये उनके लिए ट्रेडिंग रिसिप्ट है। ये ट्रेडिंग रिसिप्ट है क्योंकि जो, अ, ट्रांजैक्शन हुआ तो रेवेन्यू नेचर का ट्रांजैक्शन है, ट्रेडिंग ट्रांजैक्शन है। उन्होंने सामान सप्लाई किया है और सामान सप्लाई करने में उन्होंने सामान का पैसा तो लिया ही है, साथ साथ जीएसटी का पैसा लिया है और सामान का पैसा खुद के पास रखेगा और जीएसटी का पैसा गवर्नमेंट तक पहुंचा देगा। अब ये जीएसटी का पैसा गवर्नमेंट तक पहुंचा देगा तो क्या होगा, पहले जब जीएसटी का पैसा मिला था वो उनका इनकम बढ़ गया था, फिर बाद, बाद में जब जाके जीएसटी का पैसा गवर्नमेंट तक सबमिट करेगा तो क्या बनेगा, वो डिडक्शन क्लेम कर लेगा। तो पहले इनकम बना, बाद में डिडक्शन ले लिया, तो कुछ इफेक्ट है ही नहीं। बट बाद में अगर जाके वो जीएसटी का पैसा रिफंड हो जाता है, वो जीएसटी का पैसा अगर रिफंड हो गया तो जो, अ, सप्लायर है, सप्लायर के लिए वो जीएसटी का पैसा कब बन जाएगा, वो उनके लिए इनकम बन जाएगा। बात समझ में आ रहा है? रिफंड हो गया पैसा तो रिफंड होने में वो उनका इनकम बन जाएगा। बाद में अगर वो जो रिसिपिएंट है जिनसे उन्होंने जीएसटी का पैसा कलेक्ट किया था, उनको अगर फिर से ये जीएसटी का पैसा वो सप्लायर रिफंड कर देगा, सप्लायर को गवर्नमेंट से रिफंड मिला, और सप्लायर अगर यही पैसा जिनसे लिया था, रिसिपिएंट से लिया था, जिनको सामान सप्लाई किया था उनसे लिया था, तो रिसिपिएंट ऑफ दी गुड्स और सर्विसेज और बोथ, उनसे अगर जीएसटी लिया था और उनको फिर से जीएसटी रिफंड कर देंगे तो फिर से इनको डिडक्शन मिल जाएगा। तो क्या हो रहा है, पहले जब जीएसटी का पैसा रिसिप्ट किया था वो ट्रेडिंग रिसिप्ट था, वो इनकम बन गया था। फिर जीएसटी जब गवर्नमेंट तक जमा किया उनका डिडक्शन भी मिल गया, तो पहले इनकम बना, बाद में डिडक्शन मिल गया, कोई इफेक्ट नहीं है। बट बाद में अगर जीएसटी का पैसा गवर्नमेंट से रिफंड मिल जाता फिर से वो इनकम बन जाएगा। फिर अगर जीएसटी का पैसा वो सप्लायर, अ, कस्टमर को रिफंड कर देते फिर से उसका डिडक्शन मिल जाएगा, इनमें भी कोई इफेक्ट नहीं होगा। बात समझ में आ रहा है? बट अगर रिफंड नहीं करेगा कस्टमर को तो उनका इनकम बन जाएगा। ये बात क्लियर हो गया। इनकम टैक्स में इतना था, जीएसटी में जाके इनका कॉन्सिक्वेंस बाद में पढ़ेंगे। ये बात क्लियर हो गया यहाँ। और एक उदाहरण दे रहे, एग्जाम में कॉमन क्वेश्चन है। मान लीजिए आपने कोई, अ, फिक्स्ड एसेट खरीदने के लिए फिक्स्ड एसेट, फिक्स्ड एसेट आपने खरीदा है उधार, उधार पे, आउटस्टैंडिंग में, मतलब आपने क्रेडिट में फिक्स्ड एसेट खरीदा है, आपने फिक्स्ड एसेट को खरीदा है क्रेडिट में, तो क्या हुआ, ये कौन सा टाइप का ट्रांजैक्शन है, ये ट्रेडिंग, ये रेवेन्यू नेचर का ट्रांजैक्शन है कि कैपिटल नेचर का ट्रांजैक्शन? कैपिटल नेचर का ट्रांजैक्शन है। बाद में अगर मान लीजिए आपने एक लाख का, अ, एक लाख का फिक्स्ड एसेट खरीदा है उधार में, तो बाद में एक लाख देना पड़ेगा। बट बाद में वो सप्लायर के साथ जिन्होंने आपको सप्लाई किया है, जिन्होंने आपको, अ, फिक्स्ड एसेट सप्लाई किया, उनके साथ आपका फाइनल सेटलमेंट होता है और वो बोलते हैं अस्सी हज़ार दे दीजिए, बीस हज़ार देना नहीं पड़ेगा, बीस हज़ार हम आपको माफ़ कर दे रहे हैं, कोई भी कारण से मान लीजिए वो बीस हज़ार आपको माफ़ कर दिया, तो ये बीस हज़ार आपका, आप बोलोगे सर ये बीस हज़ार भी तो लाइबिलिटी सिस्ट हो गया, रेमिट हो गया, तो ये भी तो फोर्टी वन वन में आएगा? नहीं, क्योंकि ये लाइबिलिटी ट्रेडिंग लाइबिलिटी नहीं था, ये कैपिटल नेचर का लाइबिलिटी था। ट्रेडिंग लाइबिलिटी का मतलब रेवेन्यू नेचर का लाइबिलिटी, तो ये जो लाइबिलिटी था ये कैपिटल नेचर का लाइबिलिटी था। तो इनके रिस्पेक्ट में अगर ला-, ये लाइबिलिटी अगर रेमिट हो जाता है, सिस्ट हो जाता है, तो जो आपको, उम, बेनिफिट मिला वो बेनिफिट PGBP हेड में चार्जेबल नहीं होगा अंडर सेक्शन 41(1।